मैंने अपनी क्लास में एक बहुत ही प्यारी लड़की देखी और मैं उससे प्रभावित हो गया। वह इतनी प्यारी थी, वह पूरी तरह से मेरे मन में बस गई। पूरे दिन मैं सिर्फ उसी पर ध्यान देता रहा। मैंने तय किया कि मैं उससे बात करूंगा, लेकिन किसी भी तरह से मेरी हिम्मत नहीं हुई उससे बात करने की। धीरे धीरे मुझे पता चला कि वह एक अमीर परिवार से थी और बहुत प्रतिभाशाली थी। वह हमेशा पढ़ाई में अव्वल आती थी। फिर मुझे लगा कि वो अपने स्टैंडर्ड की वजह से मेरी दोस्ती स्वीकार नहीं करेगी। और अब मेरे अच्छे दोस्त थे, वो मुझे मेरे स्वभाव की वजह से पसंद करते थे। लेकिन पीजी के एक साल खत्म होने के बाद मैंने अपनी क्लास की किसी भी लड़की से बात नहीं की थी। लेकिन वो हमेशा मेरे दिमाग में रहती थी और मैं उससे बात करने की कोशिश करता था, लेकिन मेरी ज़्यादा सोच और झिझक की वजह से कभी सफल नहीं हो पाता था। मुझे ये भी पता था कि उसका ग्रेजुएशन के समय का एक बॉयफ्रेंड था। मैं बहुत दुखी था, लेकिन क्या करता, मुझे समझ नहीं आ रहा था। मैंने तय कर लिया था कि एक दिन मैं उसे प्रपोज करूंगा, लेकिन कॉलेज के दिनों में वह दिन कभी नहीं आया। लेकिन एक दिन कॉलेज के अंदर एक गतिविधि चल रही थी और मैंने उसमें हिस्सा लेने का फैसला किया। इसमें हिस्सा लेने के लिए एक साथी की ज़रूरत थी, इसलिए मैंने उससे बात की और कहा कि कृपया मेरे साथ भाग लें। वह सहमत नहीं हुई, लेकिन उसने कहा कि वह बाद में पुष्टि करेगी। इसके बाद उसने मुझसे कहा कि वह भाग लेगी। मैं इतनी खुश थी कि कल्पना भी नहीं कर सकती। इस गतिविधि में हम विजेता थे और अब से जब भी मुझे मौका मिलता मैं उससे बात करती। उसने मुझसे बात भी की और कॉलेज का आखिरी दिन भी आया, पर उससे बात करने की हिम्मत नहीं हुई। उसने सभी सेमेस्टर में टॉप किया। वह अपने गृह नगर चली गई थी और अध्यापन का करियर शुरू कर दिया था और मैं नौकरी के उद्देश्य से दिल्ली में स्थानांतरित हो गया था और नौकरी शुरू कर दी थी। दो महीने बाद उसने मुझे किसी काम से बुलाया और फिर से मैंने उससे बात करना शुरू कर दिया। कुछ समय बाद मैंने उसे मैसेज करके प्रपोज किया और यह भी लिखा कि अगर तुम सहमत नहीं हो तो कृपया नाराज़ मत होना, मैं सिर्फ अपनी भावनाएं व्यक्त करना चाहता हूँ। उसने सच में जवाब दिया कि मेरा एक बॉयफ्रेंड है और हम सिर्फ अच्छे दोस्त हैं और रहेंगे। मैं बहुत खुश था कि मैंने अपनी बात कह दी और उसने सच में जवाब दिया। एक साल बाद उसने मुझे अपनी एक सहेली के साथ कुछ समस्या बताई। कुछ दिनों बाद जब मैंने देखा कि कोई बड़ी समस्या है, मैंने फिर से उसे प्रपोज किया और सीधे कहा कि क्या तुम मुझसे शादी करोगी। उसने थोड़ा समय लिया लेकिन स्वीकार कर लिया। अब हम बहुत खुश हैं। कुछ समय बाद मैं उसके माता पिता से मिला। उन्होंने भी मुझे स्वीकार कर लिया, लेकिन आज तक मैंने अपने माता पिता से कभी बात नहीं की थी। जब मैंने उन्हें बताया तो वे मुझसे बहुत नाराज़ हुए क्योंकि मैं अंतर्जातीय विवाह कर रही थी। लेकिन किसी तरह मैंने खुद को संभाला और वे मान गए। अब हम शादीशुदा हैं और उसके और माता पिता के साथ खुशी से रह रहे हैं। मेरे परिवार में हर कोई उससे बहुत खुश है।